गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर थर्टी नाइन आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। प्यारे बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तक पसंद के पाठों पर आधारित इन काय पत्रिकाओं के माध्यम से आपसे विभिन्न पाठों पर चर्चा होती आई है है ना। आइए इसी क्रम में आज हम सूरदास जी रचित यानी उनके द्वारा लिखी गई पदों पर आधारित पाठ सूरदास के पद पर चर्चा करते हैं, है ना। तो इसका हम पहले एक हिस्सा पढ़ चुके हैं, अब दूसरा पढ़ लेते हैं। तेरे लाल मोरे मक्खन खायो, दोपहर दिवस जानी, घर सोनू ढूढ़ी ढूढ़ी आपी आयो। खोली की वारी पैठी मंदिर में, दूध दही सब सखिन खायो। उखल चीड़ उखल चढ़ी सिके को लोनी, अनभाव भुई मैं ढुकियायो। दिन प्रतिदिन हानि होती गौरस की, ये ढोटा कौनो ढंग लायो। सुहुर संयम को हटिक न राखो, ते ही पूत अनोखो जोयो। ठीक है, तो ये इनका पद है। अब हम लोग देखते हैं कि इसमें ये क्या कहते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है अपरिचित शब्द, ऐसे शब्द जो हमें नहीं पता है। जैसे यहाँ तुम्हारा, ये तैरे लिखा है ना, तैरे का मतलब तुम्हारा, ढूंढी ढिंढोरियो यानी ढूंढते हुए, खोजते हुए, है ना। उसके बाद देखिए लिखा है किवारी यानी दरवाज़ा, उसके बाद पेठी यानी घुसकर, फिर सीके यानी दूध दही रखने का पात्र, ठीक है। गोरस गाय के दूध से बने दही या लस्सी, ठीक है। डोटा, डोटा कहते हैं लड़का। अब इसका हम लोग भावार्थ अर्थ देखते हैं कि क्या है। लिखा है यशोदा मैया से बाल कृष्ण का उल्हाना देते हुए एक गोपी कहती है कि तुम्हारा ला तुम्हारे लाल ने मेरा मक्खन खाया है। दिन में दोपहर के समय घर को सुनसान समझकर स्वयं ही खोजते हुए आया, ठीक है। यानी कि उन्हें लगा कि घर खाली है इसलिए वो आ गए। किवाड़ खोलकर घर में घुसकर सारा दूध दही इसने सभी साखों को भी खिलाया, ठीक है। और इसने क्या करा, सब दूध दही खुद भी खाया और अपने जो भी सखे थे, जो भी दोस्त थे, उन सबको भी खिलाया।
उल्लक पर चढ़कर छीके पर रखा गोरस भी ले लिया और जो अच्छा नहीं लगा उसे ज़मीन पर गिरा दिया। ठीक है, जितना खाया खाया बाकी सब गिरा के चले गए। इसके इस प्रकार के व्यवहार से प्रतिदिन गोरस की बर्बादी होती है। तुमने अपने पुत्र को किस प्रकार की सीख दी है? है ना? ये जनरली होता है कि जब कोई हमसे लड़ने आता है बच्चों के उससे पॉइंट ऑफ व्यू से तो यही कहते हैं कि आपने अपने बच्चों को यही तमीज़ सिखाई है, ऐसे बड़ों से बात करेगा वो, है ना? तो वही बात यहाँ कहते हैं, सूरदास जी कहते हैं कि गोपी यशोदा से कहती है कि कृष्ण को घर पर ही क्यों नहीं रखती हो? क्या तुम क्या तुमने तुमने ही अनोखे पुत्र उत्पन्न किए हैं? यानी कि जैसे सब लोग अपने अपने बच्चों को घर पे रखते हैं, तुमसे अपना बच्चा घर पे नहीं रखाया जाता, क्या तुम्हारा पुत्र जो है वो दुनिया से अनोखा है? है ना? तो अब देखिए यहाँ लिखा है, आशा है कि आप इन पंक्तियों के भाव को समझ लिया होगा आप सबने। आइए इन्हीं पंक्तियों पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर खोजते हैं और उनको लिखते हैं। जैसे नंबर वन लिखा है, निम्न में से कौन सा विकल्प पुत्र का पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, तो इसमें से कौन सा नहीं है पुत्र का? पुत्र कहते हैं बेटे को, है ना? और बेटे का पर्यायवाची क्या नहीं है इसमें से? तो देखिए इसमें जो इतने भी आपको दिए गए हैं, सूत्र माने भी बेटा होता है, है ना, तनुज माने भी बेटा होता है और वत्स माने भी बेटा होता है। सिर्फ जो ये आपका दुग्ध है इसका मतलब होता है दूध, ठीक है। तो कौन सा पर्यायवाची नहीं हुआ? सिर्फ ये वाला, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, लिखा है कृष्ण किस समय गोपी के घर दही खाने जाते हैं? तो चलिए आंसर देखते हैं। इसका आंसर आप यहाँ लिखेंगे कि कृष्ण जो है वो दोपहर के समय गोपी के घर दही खाने जाते थे। अगला क्वेश्चन लिखा है, कृष्ण के साथ दही खाने और कौन जाता है? तो अब इसका आंसर लिखेंगे, श्री कृष्ण के साथ दही खाने कौन कौन जाता था? उनके सखा भी जाते थे। अगला क्वेश्चन लिखा है, कृष्ण के लिए तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, कृष्ण के लिए पर्यायवाची जो शब्द हैं वो ये ये हो जाएंगे, ठीक है। कोई भी आप लिख सकते हैं, श्याम, गोपाल, गिरधर, है ना, मुरलीधर, इसके अलावा वंशीधर, कान्हा, मोहन, माखन चोर, ये सब इनके ही नाम हैं। लास्ट क्वेश्चन लिखा है, सूरदास के पद किस भाषा में लिखे गए हैं? इसका आंसर लिखेंगे कि सूरदास के जो पद हैं वो ब्रज भाषा में लिखे गए हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको गतिविधि दी गई है, उपयुक्त पद में आपको कौन सी बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और क्यों अनुच्छेद के रूप में विचार करके लिखिए। तो ये काम आप लोग खुद करेंगे कि आपको इसमें से कौन सी बात, यहाँ से कौन सी लाइन अच्छी करी लगी है, उसी का यहाँ पे आप अर्थ लिख लेंगे, ठीक है, क्यों लगी है ये बता देंगे। तो ये काम आप लोग खुद से करेंगे। चलिए तो अच्छी worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। अच्छी वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.